अब हम आपको DRUTBILAMBIT छंद से परिचित कराते हैं। DRUTBILAMBIT छंद अपने नाम से ही अपने स्वरूप को स्पष्ट कर देता है। बच्चों देखो कि इस शब्द में दो खंड हैं, एक है द्रुत, दूसरा है विलंबित। द्रुत का मतलब होता है जिसे अंग्रेजी में कहते हैं स्पीडी, यानी वेग जिसमें हो, जिसमें तीव्रता हो। और विलंबित का अर्थ है जिसमें आलस्य हो, जिसमें तीव्रता न हो बल्कि धीमी गति हो, मंदता हो। तो DRUTBILAMBIT छंद सचमुच एक ऐसा छंद है जिसके आधे भाग में तो बड़ी तेज गति होती है और उसका जो अगला हिस्सा है उसमें वो गति कम हो जाती है। ये ऐसे ही होता है जैसे आप किसी ढलवे रास्ते पर चलें तो जहाँ पर ढाल होगी वहाँ पर आप तेजी से आगे बढ़ेंगे, लेकिन जहाँ से चढ़ाई आ जाएगी वहाँ से आपकी गति थोड़ी धीमी हो जाएगी। अब छंद में ये गति का तेज होना कम होना कैसे आप सिद्ध करेंगे, ये मैं अभी जब पढ़ूंगा पद्य को तो उससे स्पष्ट हो जाएगा। लेकिन उसके पहले आपको बता दूं कि इस छंद के प्रारंभ में सारे वर्ण जो है लघु आते हैं, तो लघु अक्षर आने के कारण गति तीव्र हो जाती है। और आधे के बाद का जो अंश है श्लोक का, छंद का, उसमें प्रायः जो है दीर्घ या गुरु अक्षर ज़्यादा आते हैं, इसलिए स्वभावतः जो है, अ, पाठक की गति धीमी हो जाती है। तो इस प्रकार द्रुत और विलंबित दोनों को मिला करके, दोनों प्रकार की गतियों को मिला करके इस छंद का नामकरण हमारे आचार्यों ने किया है। तो इससे जो है, अ, स्पष्ट हो जाता है कि इस, अ, छंद का वास्तविक स्वरूप क्या होगा। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया है कि वंशस्थ छंद में और अन्यान्य छंदों में कुछ न कुछ विशेषताएं उनके भीतर भरी हुई हैं, उसी प्रकार की विशेषता इसमें भी है। तो आइए एक श्लोक के माध्यम से, अ, आपको बताता हूं कि ये द्रुतता और विलंबितता, ये दोनों गुण इस छंद में किस प्रकार आते हैं। इसके बाद हम लोग लक्षण की चर्चा करेंगे। एक पद्य है, श्रुति सुख भ्रमर स्वन गीतयः कुसुम कोमल दंतरुचो बभुः उपवनान्तलता पवनाहतैः किसलयैः सलयैरिव पाणिभिः।
श्रुति सुख भ्रमर स्वन गीतयः कुसुम कोमल दंतरुचो बभुः उपवनान्तलता पवनाहतैः किसलयैः सलयैरिव पाणिभिः। इसी प्रकार का एक और बहुत ही सरल पद्य है आचार्य भर्तृहरि का, जो उनके नीति शतक में मिलता है, उसको भी आप सुने। शशि दिवाकरयोर्ग्रह पीडनम गजभुजंगमयोरपि बंधनम मतिमतां च विलोक्य दरिद्रतां विधिरहो बलवानिति मे मतिः। अब आप स्वयं देखें, मेरे गायन से नहीं, आप स्वयं अनुभव करें। आप देखें कि इस पद्य में शशि दिवाकर, शशि दिवाकर में सारे अक्षर केवल वा को छोड़ करके सारे अक्षर इसमें लघु हैं। शशि दिवाकर गज भुजंगम मतिमतांचवि विधिरहो बल, इतने अंशों में एक गति आ जाती है क्योंकि सारे अक्षर लघु हैं। लेकिन आगे वाला जब हिस्सा आप पढ़ेंगे, शशि दिवाकर योर ग्रह पीडनम, योर ग्रह पीडनम, यो भी दीर्घ है, पी भी दीर्घ है और न भी दीर्घ है। इसी तरह से गजभुजंगम योरपि बंधनम, यहाँ पर भी यो दीर्घ है और ब दीर्घ है और न दीर्घ है। मतिमतांच विलोक्य दरिद्रताम, विलोक्य में लो जो है दीर्घ है, इसी तरह से ध के पहले ब दीर्घ हो गया है और दरिद्रताम में ता दीर्घ है। इस प्रकार जो है जब आप एक एक अक्षर की व्याख्या करेंगे, परीक्षा करेंगे, तो उस पद्य का या उस छंद का गुण स्वयं आपके समझ में आ जाएगा। बच्चों, अब हम आपको इस छंद का वो लक्षण बताते हैं जो हमारे आचार्यों ने प्रस्तुत किया है। इसका लक्षण बहुत ही मधुर, बहुत ही सरल सा है और वृत्त रत्नाकर नामक ग्रंथ में आचार्य केदार भट्ट ने इसका लक्षण दिया है। द्रुत विलंबित माह नभौ भरौ, द्रुत विलंबित माह नभौ भरौ। इसका तात्पर्य क्या है? इसका तात्पर्य है द्रुत विलंबितम आह, उस छंद को द्रुत विलंबित कहा गया है जिसके प्रत्येक चरण में नभौ भरौ, जिसके प्रत्येक चरण में ये चार गण इसी क्रम में आएंगे, नगण, भगण, भगण, रगण।
नगण, भगण भगण, रगण। अब जैसा मैं पहले भी बताता रहा हूँ कि इन चारों गणों का स्वरूप आपके मस्तिष्क में आ जाना चाहिए। बताइए कि न का स्वरूप क्या होगा? न का स्वरूप है आ, न जिसमें त्रिलघुश्च नकार, जिसमें तीनों वर्ण लघु होते हैं, उसे कहते हैं नगण। भगण भादि गुरु, जिसमें प्रथम अक्षर दीर्घ होता है, गुरु होता है और बाकी दोनों लघु होते हैं। और अंत में है नभौ भरौ, रगण अंत में आता है और रगण का स्वरूप है र ल मध्य। रगण उसे कहते हैं जिसमें लघु अक्षर बीच में आता है और प्रथम और तृतीय अक्षर ये गुरु होते हैं। तो अब इसके आधार पर आप परीक्षा करें कि इसका स्वरूप क्या होगा। तो जैसा मैंने बताया था पहले भी कि एक किसी अक्षर को ले लीजिए, जैसे नकार को ही ले लीजिए और नकार के माध्यम से आप इसको बनाना चाहें कि इसका स्वरूप क्या होगा, तो आप ये कह सकते हैं न न न ना न न ना न न ना न ना न न न ना न न ना न न ना न ना शशि दिवाकर योर्ग्रह पीडनम DRUTBILAMBIT माह न भौ भरौ। तीनों चीजें मैंने बता दी। इसके लक्षण में भी वही धुन, वही लय, इसके जो है उदाहरण में भी, और एक अक्षर में जैसे आप गुनगुनाते हैं किसी चीज को, यदि आप गुनगुनाएं तो भी जो है वही लक्षण आपका आएगा। बच्चों, इस छंद में भी अन्य छंदों की ही तरह चरण के अंत में ही यति होती है, बीच में कहीं रुकने की आवश्यकता नहीं है, बीच में सांस कहीं विश्राम नहीं करती है, चरण के अंत में ही आप विश्रांत होते हैं। और चूंकि ये वार्णिक छंद है इसलिए इसके प्रत्येक चरण में एक ही व्यवस्था है, यही चारों गण चारों चरणों में आएंगे। और चूंकि चार गण हैं इसलिए स्वाभाविक है कि चार गुणे तीन बराबर बारह अक्षरों का ये छंद है। हाँ, संस्कृत के जितने भी महान कवि हैं, जैसे उन्होंने वंशस्थ को बहुत प्रेम किया है, उसी तरह से DRUTBILAMBIT छंद को भी बहुत पसंद किया है। विशेष करके जहाँ कहीं यमक अलंकार के प्रयोग का प्रसंग आया है, वहाँ पर प्रायः सभी कवियों ने, सभी कवियों ने प्रायः वहाँ पर DRUTBILAMBIT छंद का ही आश्रय लिया है, क्योंकि DRUTBILAMBIT छंद में यमक बहुत ही सटीक बैठता है। मैं आपको एक पद्य सुनाना चाहता हूँ। महाकवि कालिदास का महाकाव्य है रघुवंश। वहाँ पर बताया गया है कि महाराज अज की मृत्यु के बाद महाराज दशरथ ने कोशल प्रदेश का शासन स्वीकार किया, उसके वो राजा बने। उसका वर्णन करते हुए कालिदास कहते हैं, पितुरनंतर मुत्तर कोसलान, पितुरनंतर मुत्तर कोसलान, समधिगम्य समाधि जितेन्द्रिय।
दशरथ प्रशशास समेदिनीं यमवताम अवताम च धुरी स्थितः। अच्छा लगा ना सुनने में? यहाँ देखो, मैंने कहा था कि यमक अलंकार के प्रयोग में प्रायः कवियों ने इसको लिया है। यहाँ पर यमक अलंकार है यमवताम अवताम। यमवताम अवताम में मवता मवता दो बार आया है। यही यमक अलंकार है संस्कृत का। आप आगे चढ़ करके जब अलंकार को गहराई से पढ़ेंगे तो इस प्रकार की कविता का आनंद आपको और मिलेगा। पितुरनंतर कोसलान समधिगम्य समाधिजितेन्द्रियः दशरथ प्रशसास समेदिनीं यमवताम अवताम च धुरी स्थितः। और जब कालिदास का आपने सुना तो एक पद्य महाकवि माघ का भी सुन लीजिए। देखिए कि कैसी प्रकृति की छटा है। इस समय कानन का दृश्य, वसंत ऋतु का अवतरण हुआ है, उस समय जंगल का दृश्य क्या है? नव पलाश पलाश वनम पुरः, नव पलाश पलाश वनम पुरः, फुट पराग परागत पंकजम, मृदुलतांतलतांतमलोकयत ससुरभिम सुरभिम सुमनोभरैः। यहाँ पर भी देखिए सुरभिम सुरभिम दो बार आया और ये यमक अलंकार का जो है बहुत ही रमणीय उदाहरण है। मृदुलतांतलतांतमलोकयत ससुरभिम सुरभिम सुमनोभरैः। इस तरह से जो DRUTBILAMBIT छंद है, है तो बहुत छोटा छंद, लेकिन कवियों ने चाकचिक्य पैदा करने के लिए, चमत्कार पैदा करने के लिए प्रायः उन्होंने अपने ग्रंथों में इस छंद को भी आश्रय दिया है और इससे जो है कविता का सौंदर्य बहुत बढ़ जाता है। और जैसा मैंने बताया, फिर एक बार दोहराता हूं कि इस काव्य में किसी भी चरण में बीच में रुकने की आवश्यकता नहीं है। मैं दो छंद आपके लिए और पढ़ रहा हूं, आप मेरे साथ साथ अनुभव करें, भले ही कविता याद न हो, लेकिन आप अनुभव करें कि आप कहीं बीच में रुक नहीं पाएंगे, क्योंकि वही द्रुतता इसमें है, स्पीड है। स्पीड के कारण, स्पीड, कोई बच्चा जो है तेज दौड़ रहा हो तो आप उसको बीच में रोक देंगे तो क्या होगा, वो तो स्खलित होकर गिर पड़ेगा ना। तो स्पीड को बीच में रोका नहीं जा सकता है। आप इस कविता में देखें, मधुरयम मधुरैरपि कोकिला, मधुरयम मधुरैरपि कोकिला, कलरवैर्मलयस्य च वायुभिः, विरहिणः प्रणिहन्ति शरीरिणो, विपदि हन्त सुधापि विषायते, विपदि हन्त सुधापि विषायते।
धुत कदम्ब कदम्बक निष्पतत् धुत कदम्ब कदम्बक निष्पतत् नव पराग परागम मंथरा हृत तुषार तुषार तिरागिणाम प्रियतमा मरुतो मरुतो बबुः। प्रियतमा मरुतो मरुतो बबुः। आशा है इस DRUTBILAMBIT छंद का आपने आनंद लिया, इसका सिद्धांत भी आपने समझ लिया, इसका स्वरूप समझ लिया कि किस तरह से इसमें नगण, भगण और भगण, रगण इन चारों गणों का प्रयोग होता है, कैसे इसमें अंत में यति आती है और किस प्रकार हमारे कवियों ने इसे प्रेम के संदर्भ में और प्रकृति वर्णन के संदर्भ में कैसे इसका उन्होंने प्रयोग किया है।